Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
बौद्ध धर्म के महत्वपूर्ण स्थलों में से एक कुशीनगर को एयरलाइन सुविधाओं से जोड़ने के लिए कवायद तो उन्नीस सौ पचानवे से ही चल रही है, लेकिन तेईस साल बीतने के बाद भी एयरपोर्ट का काम अभी भी अधूरा है। लेकिन अब कुशीनगर के कसया नगर स्थित इंटरनेशनल एयरपोर्ट को विकसित करने की पहल शुरू हुई है, जिससे जल्द एयरपोर्ट के शुरू होने की संभावना जगी है। एयरपोर्ट के बाउंड्री वॉल का काम लगभग पूरा हो गया है और एटीसी बिल्डिंग के काम भी जल्द पूरी होने की उम्मीद की जा रही है। इसके लिए पर्याप्त बजट भी जिला प्रशासन के पास उपलब्ध है। कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट में जिस गति से निर्माण कार्य चल रहा है, उससे संभावना है कि 2019 से पहले यहां से घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइट उड़ने लगेंगी। जिलाधिकारी आंद्रा वामसी ने कहा कि कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का 80 प्रतिशत काम पूरा हो चुका है और जो काम बचा है उसे भी दिसंबर तक पूरा करने का लक्ष्य है। रनवे बनने के बाद संबंधित विभाग के अधिकारी विमान उतारकर इसकी जांच भी कर चुके हैं, जिसमें सब कुछ सही पाया गया है। हाल ही में समाप्त हुए यूपी समिट में पीएम मोदी ने kushinagar airport पर निवेश करने के लिए आह्वान किया था। बहरहाल, इस एयरपोर्ट के शुरू होने से जहां कुशीनगर में पर्यटन बढ़ेगा तो वहीं स्थानीय स्तर पर भारी संख्या में रोजगार का भी सृजन होगा, जिससे क्षेत्र का विकास होगा।